तो बहुत ही यूज़ उसका कॉमेट आ रहा था कि सर अधार लिंगिंग सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया में कैसे करें ओनलाइन तो देखिए सबसे पहले सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया के अगर हम वीबसाइट पर आते हैं तो यहां पर एक ओपसंस तो है अधार लिंक लेकिन बंद कर दिया गया है और यहां पर आपको ऊपन ही नहीं होगा इसमें जो है आप आधार लिंक यहां से नहीं कर सकते हूं लेकिन इसमें एक नया ओपसंस आया है जैसे कि आप लोग सेंट्रल बैंक ओफ इंडिया में यहां से आधार काड लिंक नहीं कर सकता है अभी फिला क्या है आधार लिंक का लेकिन इसमें भी अभी तक Central Bank का लिस्ट में नाम नहीं आया है इसमें जो है अधर्स Bank का नाम आया है जिसमें 5-6 बैंक यह भी लेकिन इसे धिरी-धिरी रोल आट कर दिया जाएगा सबसे पहले इस वेब साइट पाने के बाद यहां पर इस पर क्लिक करना है उसके बाद आहां यहां एक उप्सेंस देख रहा है आपको भारत आधार सीडिंग एनेबल इस पर क्लिक करने के बाद अभी फिलाल मैं रेक्मेंड करता हूं कि Central Bank का भी आया ही नहीं है यानि कि मैं बता दे रहा हू आधार नेमर यहां पर आधार नूमर देना है उसके बाद यहां पर बैंक सलग करना है सबसे पहले हम Central Bank लिकते हैं यहां पर यहां बारोदार जाली बंग इंडियन बेंक इंडिन उन्वेंस बैंक आधा का बैंक यह आभी एक दू तीन चार पाची भी यहां पर आगर कनार प्रसीड करना लिंक हो जाएगा लिकिंट चेन्टल बैंक का अभी तक यहां पर नाम नहीं आया है हो सकता है कुछ दिन वेट करने के बाद एक मन्त दो मन्त आपको जो है सेंटल भ ऊपपना है यहां पर एक और खास से यहां पर यहां पर आप लोग स्टीटेस यहाँ पर उसके बाद यह तीसरे नंबर जो आधार गेट आधार मैपिंग स्टीटेस में क्लिक नहीं आपको जो है अधार काड लिंक हुआ इकन नहीं वह भी मालूम चल जाएगा अगर फिलाल आभी सेंटरल बैंक वे आधार काड लिंक करना है तो आफ्लाइन के लाभा आपके पास फोई भी ऑप्संस नहीं है दूसरा ऑप्संस है इंटरनेट बैंकिंग लेकिन उसके भी एक्टिबीट का निकला आपको परांच ही जाना पड़ेगा आफ़ कभी है इंटरमेशन आचल की लाइक से शस्क्राइब